जैसे आराम दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे मैं मन्जीत एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आप शबी का आपके अपने यूटूब चैनल मन्जीत भमाबद में तो आज हम आपको लेके चल रहे हैं बैस्वा माता मंदिर शारंगपूर जो राजगर जिले में है और मैं यहां पर उपस्तित हूं अभी हरीपूरा तो यहां से लगबग 60-65 किलो मिटर के आसपास पड़ता है तो चलते हैं आज माता रानी के दरबार में माता रानी का यह मंदर वहुच ज्यादा फेमस है बैसे तो बसंत पंचमी पर वहां पर मे चलता है पूर्णी मा के दिन माता रानी अपने मुख्य मंदर पहाड़ी वाले मंदर से होते हुए माता रानी की पालकी निकाली जाती है जो पहाड़ी से होकर मतलब नीचे बहस्वा माता ग्राम में आकर सभी देवस्तानों से होते हुए पुने माता रानी के मंदर पर जा लेते हैं मातारानी की पालकी में सम्मेलित होते हैं मातारानी के मंदर से पालकी पहाडी मार्ग से होते हुए ग्राम में आती है मतलब बेंजबा माता गाओं के समस्तिस्तानों से होते हुए बो दوبारा मातारानी के मंदर पर पुना पहुँच जाती है मातारानी के इस दर्वार में भी चेत्र में और माओ के महीने में और अश्विन महीने में बहुत जादा शंक्या में सरद्दालू यहां पर मातारानी के दर्शन करने आते हैं और मातारानी का आशिरवात प्राप्त करते हैं बघ्राइट में नवर्वार से लोग पर चूनर यात्रा ले के आते हैं जो चेतर के नवर्वाख अश्विन के महा में भी आते हैं और माओं की वुषनद बने के यह करके मच जाईएगा वहाँ चलके और भी आपको जानकारी जो भी हमसे वहाँ से एक अत्रेत होती है वो सब जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे जमात अदी अलो दोस्तों लीमा चौहान पहुच चुके हैं वेस्टों माता जी कुछ समय दूर है अभी पहुचने वाले हैं कि यह वाँनु पता नहीं है एक अन्सी बाते करता है मुझे यहाँसा के मेरा चौहां तो साथ है लीमा चौहन हम पहुच चुके हैं यहां से 5 किलो मीटर दूर है मंदर मैंसमा माता जी जहां हम आज जा रहे हैं दर्शन करने तो बस कुछी समय में हम माता जी के दर्शन कर करने वाले हैं तो जय माता दी अभी हम दर्सन करेंगे और आपको दर्सन कर बाएंगे हम थोड़ा यहां पर रुख जाए थे थोड़ा पानिवानी पिया थोड़ा रेश्ट किया हम काफी दूर से गाड़ी चला के आ रहा है कि यहां से हरी पुरा से 50 किलो मेटर पड़ता है आज कितने बड़े सोबागी की बात है माता रानी ने हम अपने दर्सन के लिए बुलाएं उनके आदेस था कि हम दर्सन करने और मेरे साथ है वानू बना जै माता दी तो इन्होंने असा अज मुझे पागल कर दिया है मेरे पेट दुकरा बोती एक तो बासा मुझे थोड़ मंदर पर दर्शन करते हैं जैश्यराम जैमाता दी खमगनी करको से प्राण ककी ऒयाँ एता प्राण कर्यापक सिंक करते हैं लिल्म दाखровास से खब प्राण के से लेदां कर ध cavity है ख शौर तो हम पहुंच गए हैं मंदिर प्रांगड में यहां का नजारा वह शांदार है और वो बेटी हैं अमारी माई जय माता दी तो साथियों जय मातादी हम फाइनली भेंस्बा माताजी के मंदर में पुँच चुके हैं तो अभी यहाँ पर आज हम अच्छे सही समय पर आया है थोड़ा यहाँ पर मकराना से सिला आई है मंत्त थर जो आया मंदिर नाय सिरेश है नमनिरमान और चले मांधिर सब भी кажओ को शुक्त नब देखेंगे विसम हम पहले तो सब पह Heroes करेंगे कि हम दर्शन के लिए आए है बिसे रूप हूं से skrips sem करेंगे इसके बाद आम मिलते हैं या श्यराम utiyon हम जैंसे कि आपको पता हम हम पोचिके के दर्वार में पहुच्छ चुके हैं हम यहां पर मिले हैं अभी नागर पीछे आभी जो देख रहा है अभी माता जी का स्थान आपको पीछे देख रहा होगा वहीं पर माता जी बैठी है और अब हम चलते हैं माता जी के दर्शन करेंगे और अंकल जी यहां की ऐसी सुनने में आया था मुझे कि यह माता जी परकट हुई थी एक बालिका के ऑखके थे तो उनको मतलब उनके पास मतलब जंगल में मिली की तो भी थे पास नाम बूल रहा था वहां तो उनकी बहु inclus oh बहु जा बेटी कुछ होगा है बेटी थी बेटी के रूप में थी मतलब उन्हें जंगल में मिली थी तो उन्होंने अपने पास रख लिया था तो उन्होंने अपने पास रखा उनको तो बहुत मतलब बक्रियां चराने जाते थी तो उनको मतलब जंगल में लेकर जाते थे त तो फिर माता जी का जो चमतकार देखा तो क्या है नगनवस्तम हो जाती थी वह उसकी दूइशक्तित से और अपना पानी जो बर जाता है तलाई बोलते हैं इसको दूद तलाई बोलते हैं किदर है वो जसते हिदर जरा सी दूर है यहास के तुना दूर पड़ेगा यहास बस बिल्कुल जाना आप वाप है तो अभी हम भावी चलेंगे वावी दर्शन करवाएंगा तो फिर माता जी जमीन में समा गई थी तो इसके बाद हुआ यह कि उन्होंने बहुत बिलाब किया लाका जी ने बहुत पच्छा पस्चताप किया पस्ताय तो इसके बाद फिर माता के रूप में माता जी परकट हुई है बागी उनकी प्रतिमा भी है यहां पे तो उसके भी दर्शन अब करते हैं टेर हुआ हिए मंदर के पीछे की दिबाल पर उल्टे सात्य सात्य अमने है जो मनुकामणा पूर्ण होने पर सीदे कर दिये जाते हैं और भी कथा बच रही है बन्दारे चल रहा है उनका थाम तानिज साथि करवाते हैं मातारानी के दर्वार में इस तरह हमने माता जी के दर्शन किये अब माता जी के दर्शन करने के बाद हमें अब नागर जी ले जा रहा है बड़ी गादी पर अब हम बड़ी गादी के करेंगे Μあि की जहां पर माता जी का हाथ निकला था जमीन से हाथ प्रकट हुआ था अब यह ही वो जगह यहां मातारानी का हाथ निकला था मातारानी की यह परतिमाय है जो आप देख रहा है जा मातादी बेटा यह बहरोबाज राज जी के दर्सन है यह बहरोबाराज जी बेठें है जैशियराम जा मातादी यह मारवल मकराना से आया जिसके आदार पर मंदर का नब निर्मान होगा यहां पर हम थोड़ा लेट हो चुके हैं मीटिंग और वासन जो चल रहे थी वह आप खितम हो चुके हैं तो अब साथियों हम बड़ी गादी से होते हुए अब दूद तलाई की ओर चल रहे हैं तो साथे में यह वही दूद तलाई है जहां पर मातारानी अपनी भेंसों को बक्रियों को पाना पानी पिलाती थी तो वही चलना है वही दर्थन करेंगे उस अलोक जगह के भी जम आता दी यात्रियों के रुखने के लिए धरम शाला एवं अतिदी ववन भी यहां पर उपल की सतरियों वहीं प्ली भी आइए फिनल पाव्य पहुंच चुके हैं दूद तलाई पर जहां पर मातारानी अपनी फ्öll出去 पानी पिलाती थी यहीए वह मैंनियौ nHH कर दिया है इसे दोबारा से बनाा के बढ़िया तैयार कर दिया कर दिया है और यहीं पर यह थान भी बना तो इसमें जा सकते हैं मैं भी थोड़ा जल ले लेता हूँ हालांकि मुझे कोई रोव होक तो नहीं है बांकि जल है जल तो जली होता है यह है देखो तो इस तरह हमने जल लिया माताराणी के कुंड का दूद तलाई का और फाइनली हम अपने घर की और प्रिस्थान करेंगे पर घर जाने से पहले हम सामने बाला जी का मंदिर एक और पड़ता है कौन सा इस्थान है बाला जी का इस्थान ने वह आपका गाओं है अभी जाएंगे इसके बाद हम वीडियो का शमाप्त करेंगे चीशे को नाम है अच्छा जी के इनका क्या नाम है ऐं आप यहीं से हैं भी बटकेड़ी वाला जी से हैं कितनी कि इतने तीर्थ में रहते हैं हम तो कितनी दूर से अरहे हैं उनका असीरवाद था वहीत हमें यहां तक हैंच के लाई अपने चड़नों में अनुनिस्तान दिया यहां पर बुलाया हमें हम मतलब बहुत अच्छा मेहसूस कर रहा है बहुत खुशी हो रहे हैं आज मुझे यहां के तो साथ यह बार का यहां का चमतकार है अंकल यह आपको बताएंगे क्या हुआता अंकल की पाड़ी पेसे एक बार यहां पर दर्सन करने के लिए यात्रियों से गाड़ी गाड़ी अच्छा तो वह गाड़ी पल्टी खा गई थी तो फल्टी घाते घाते खाए में निच्छा गिर गई लेकिन गाड़ी का एक सीसा भी नहीं पूटा और किसी वह रोश प्रक्विन यह वह बहुत से चमतकार मैंने भी सुने हैं कि मेरे दोस्त की पहले यहां पर अच्छा सुपह हो गई उसको बट पंडे लोग जब रात में जगे उनकी लीला है माता खुद नहीं चाहती को उनके बच्चे मतलब ऐसे रहें कोच मतलब उन्हें दिक्कत आए मातों मां होती है अब आग्या दीजी हम भी चलते हैं और क्या वहां चलते हैं बाला जी की दर्थन करेंगा भी माता रानी का नवनिरमित मंदर कुछ इस थारे देखेगा यह उसी का प्रस्तावित प्रारूप है माता रानी के दर्बार में भाब्वे प्रसादी वित्रण भी चल रहा है हम गुना से आए अंकल जी न हमें ज्यादा प्रसाद दिया कि बोला है कि भाहां जाकर प्रसाद वित्रन करना यहां पर बढ़ी प्रसादी वित्रन सल रही है और बहुत आनंद आया माता राणी के दरबार कि बहुत ज्यादा खुशी हो रही हो मुझे माता राणी ने बड़े दिनों बाद बुलाया मैं कब से अर जी लगा बैठा था पर आज दर्सन करने बुला लिया फाइनली आज माई के दर्सन हुए तो दोस्तों अब माता राणी के दर्सन करने के पस्चात हम चलते हैं भाट का मंदर आगया है दन्नकात बुजा यही है है इस रास्ते की हमें ज्यादा जानकारी तो थी नहीं पर जैसे तैसे हम रास्ता पूछते पूछते बाला जी के दर्वार में पहुंची गए जा बाला जी सरकार साथियों आज मंगलवार और शनिवार ना होने के कारण मंदर में भीड नहींगे और हमें आराम से दर्शन हो जाएंगे मंगलवार के दिन बिशेश रूप से यहां पर अनेकों अशाद्य रोगों की दवाय भी बित्रित की जाती हैं जैसे राम तो यह हैं बाला जी सरकार के प्रमुक दर्शन शाथ है माता जी और भूले नात जैसे अराम मित्रों तो अभी हम पहुंच गए हैं बाठकेड़ी बाठकेड़ी बैंसबा माता जी के बिलकुल शामने यह मंदर इस्तित है एक गाउं पढ़ता है बाठकेड़ी तो वहां प आपकेड़ी बाठकेड़ी जाता है यह बहाँ पे चंता जान चंटरन्वाला 돼 जिए अब देखो लिए अर्मेल यहां पना ओम्म अडरहं ले नंगी के शामने जिए वनावी समैं नै सामने घर यहां पी गयना की पिर तो यहीं नोंने बुलाब ड़ी यहां अगीय मित्ष की और बाबा के दर्संद किई वीडियो आपको कैंसा लगा कमेंट करके जरूबलतायचा अगर आप हमारे चैनल पे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट किजिए शेयर कीजिए तो मिलते अगले लोग में शभी को धन्यवाद जैसियराम जैमाता दी खमा गणी जैसियराम बाशाब जैसियराम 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 तो साथियों माता जी के और बाबा के दर्सन करके हम आ चुके हैं संडावता मार्ग संडावता और जीरापुर मार्ग कुन सा है संदावता और थारंग परमार्ग पर हम पोँच चुके हैं अब हम यहां से जीरापुर के लिए निकलने वाले हैं थोड़ी दिर में हम जीरापर पहुच जाएंगे क्यों माना साब पहुच जाएंगे ना और क्या गाड़ी आप चलाओगे मैं तक चुका हूँ है अच्छे क हम आता है ठीक है पर हम रिष्क नहीं लेंगे गाड़ी में चलाओगे